जे माता दे राधे राधे आई ये सुनते हैं अगहन गुरुवा ब्रत कथा, स्री अगहन विहस्पती ब्रत कथा या स्री महालच्मी के ब्रत कथा के स्रवर और पठन करने से दुख दरिद्रता दूर हो जाती है स्री महालच्मी माता की किरपासी, शुक्षमपत्ती, ऐश्वर्य प्राप्थ होता है, मन की इच्छा पूरी होती है स्री महालच्मी माता के अनेगरू तथा नाम है, भूतल में विच्छाया, सक्ती, त्रिश्डा, सांती, जाती, लज्जा, स्रध्धा, कांती, ब्रिती, इश्मृती, दया, त्रिष्टी, माता, अधिस्थात्री एवं लच्मी के रूप में इस्थीत है उन्हें प्रडाम करते हैं सुसीला, कंदबन में कंदबाला, राजाप्रसार में राजलच्मी और घर-घर में ग्रिहलच्मी इन बिभिन नामों से पहचानी जाती है इस तरह शर्वथा, चारो ओर शर्वभूत में सुपर्चित माता, स्री महालच्मी की यह कथा है अब हम अब इसका स्रवर पठन करेंगे भारत वर्ष के सवराष्ट देश में द्वापरियुक की यह कहानी है सवराष्ट में उस समय भद्र स्रवा नाम की राजा थी, वी बड़ी पराक्रमी राजा थी चारवेद, छे सास्त्र, अठारव पुरारों का उन्हें ग्यान था उनकी राणे का नाम सुरच्चंद्र का था, राणे दिखने में सुन्दर और सुलच्छडा थी, तथा पती व्रता थी उन दोनों को साथ पुत्र तथा उसके बारी कन्या का वर्दान मिला था, कन्या का नाम सामबाला था एक बार महालच्मी जी के मन में आया कि जाकर उस राजा के राजप्रसाद में रहें इससे राजा को दुगनी धन्दवलत की प्राप्ती होगी और वह इस धन्दवलत से अपनी प्रजा को और सुख दे पाएगा गरीब के घर अगर रहें और उसे धन्दवलत प्राप्थ हो तो वह श्वार्थी की तरह किवर अपने उपर ही खर्च करेगा यह सोचकर श्री महालचमी जी ने बुढ़ी ब्रामार इस्त्री का रूपधारण किया हाथ में लाठी लिए लाठी की सहारे राणी के द्वार तक पहुची यद्यपी उन्होंने बुढ़ी अवरत का रूपधारण किया था पर उनके चेहरे पर देवी का तेज था उन्हें देखते ही एक दासी सामने आए उसने इनका नामधाम कामधन पुछ डाला ब्रिद ब्रामणी का रूप धारित माता लच्मी ने कहा बाल के मेरा नाम कमला है मेरे पती का नाम भोनेश है हम द्वारिका में रहते हैं तुम्हारी रानी पीछले जन में एक वैश्य की पत्नी थी वह वैश्य गरीब था दरिद रता के कारण हर रोट घर में जगड़े होते थे तथा उसका पती रोज उसे मारता था इन बातों से तगा कर वह घर छोड़कर चले गए तथा जंगल में खाली पेट भटकने लगी उसकी इस दुर्दसा पर मुझे दया आई तब मैंने उसे सुक्संपति देने वाली स्री महालच्मी की कथा सुनाई मेरे कहने पर उसने स्री महालच्मी का ब्रत किया स्री महालच्मी प्रशन हुई उसकी गरीबी दूर हुई पूर्या की बाते सुनकर दासी ने उन्हें प्रडाम किया तथा स्री महालच्मी का ब्रत किस तरह किया जाए इस बारे बेपूछा बुढिया रोगधारण किये हुए श्री महालच्मी माता ने दासी को पूजा की विधी तथा महिमा बताई इसके बार वह दासी माता को प्रडाम कर रानी को बताने अंदर चले गई राज बैफों में रहते हुए रानी को अपने ऐश्वर्य का बहुत खमंड हुआ था संपत्ती तथा अधिकार की वज़र से वह उन्मत हो गई थी दासी द्वारा बताई गई बुढिया की बाते सुनकर वह आग बबला होकर राज द्वार पर आकर बुढिया रुपी श्री महालच्मी पर बरस पड़ी उसे यह मालू नहीं था की श्री महालच्मी माता बुढिया का रुधारण की द्वार तक आई है परंतु रानी का इसकदर रुखा बरताव तथा अपना नादर देखकर माता ने महाठा हरना ठीक न समझा वे वहां से चल पड़ी रह में उन्हें राजकुमारी सामबाला मिली उन्होंने सामबाला को सारी बात बताए सामबाला ने अपनी ओर से स्री महालच्मी माता से चमा मागी माता को उस पर दया आई उन्होंने सामबाला को स्री महालच्मी ब्रत के बारे में बताया उसने अगहन माह का पहला गुरुवार था सामबाला ने परमस्रधा से स्री महालच्मी का ब्रत रखा फलस्वरुप राजा सिध्धेश्वर के शुपुत्र मालाधर से उसका विवा हुआ वधन दवलत ऐश्वर्य बैभाव से माला माल हो गए पती के साथ ससुराल में आनन्द से दिन बिताने लगी इधर स्री महालचमी का प्रगोप हुआ फलस्वरुप राजा भद्रस्रुवा का राजय एवं राजकारोबार नश्ट हो गया यहां तक के खाने के लाले पड़ गए ऐसी हालत में एक दिन रानी ने राजा से निवेदन किया हमारा दमाद इतना बड़ा राजा है धन्वान है ऐश्वरी साली है क्योंनों उसके पास जाएं अपना हाल उसे बताएं वह जरूर हमारी मदद करेगा इस बात पर राजा भद्रस्रुवा दमाद के पास रवाना हुए राजे में पहुचकर एक तालाब की किनारे थोड़ी देर भी स्राम लेने के लिए ठहरे तालाब से पानी लेते आते जाते दासियों ने उन्हें देखा उन्होंने विदम्रता से उनकी पूस्ताज की जब उन्हें यह मालूम हुआ कि वे राणी सामबाला के पिता है तो दड़ते हुए जाकर उन्होंने राणी को सारी बाद बताई राणी ने दासी के हाथ राज परिधान भेजकर बड़े ठार से उनका श्रुआ अगत किया तथा आदर सतकार किया खान पान करवाया जब वे लवटने लगे तो सोने की मोहरों से भरा घड़ा दिया राजा भदर स्रुआ जब वापस लवटे तो उन्हें देखकर राणी सुरत्चनरी का खुसुल उन्होंने से ओने की मोहरों से भरे घड़े को खोल दिया पर हाई भगवान घड़े में धन के बदले कोईले मिले यह सब स्री महालचमी के प्रकोप्षे हुआ इस प्रकार गुर्दसाब में और कई दिन बीत गए इस बार राणी स्वयम अपनी कर्णिया के पास गए वह दिन अगहन महा का अंतिम गुरु आर था सामबाला ने स्री महालचमी का ब्रत किया पूजा की अपने माता से भी ब्रत करवाया इसके बाद रानी अपने घर आई स्री महालचमी का ब्रत रखने पर उसे फिर से अपना राजपार धन्दवलर आश्वरे प्राप्थ हुआ वह फिर से सुकसांती आनन में जीवन बिता पुरानी बाते याद आई यहकी सामबाला ने अपने पिता को घरा भर कोईला दिया था और उसे तो कुछ भी नहीं दिया था इसी कारण सामबाला को पिता के घर आने पर उसका कोई आदरा दिथ्य नहीं हुआ बलकि अनादर हुआ पर उसने इस बात का बुरा नहीं माना अपने घर लवटते समय उसने पिता के घर से थोड़ा नमक ले लिया अपने घर लवटने पर उसके पती ने पूछा अपने माई के से क्या लाई हो इस पर उसने जबाब दिया वहां का सार लाई हो पती ने पूछा इसका मतलब क्या हुआ है शामबाला ने कहा थोड़ा धीरज रखें सब मालूम हो जाएगा उस दिन सामबाला ने सारा भोज़र नमक डाले बिना बनाया और परूसा पती ने खाना चखा सारा खाना नमक बिना था इसलिए स्वाद न आया फिर सामबाला ने थाले में नमक डाला इससे सारा भोजन स्वादिष्ट लगने लगा तब सामबाला ने पती से कहा यही है वह माईके से लाया हुआ सार पती को उसकी बात सहे लगे फिर वह दोनों हसी मजाग करते हुए भोजन करने लगे कहा गया है कि इस तरह जो कोई स्रधा भाव से स्री महालचमी की पूजा करे उसे माता की किरपा प्राप्त होती है शुक्षंपत्ति सांती प्राप्त होती है शभी मनुकामनाएं पूरी होती है परन्तु यह सब प्राप्त होने पर माता की पूजा को भूलना नहीं चाहिए हर गुरुवार को ब्रत पाथ अवस्य करना चाहिए इस तरह स्री महालच्मी की महिमा भक्तों की मनोकामना पूरी करती है इस प्रकार स्री अगहन ब्रिहस्पती ब्रत कथा या स्री महालच्मी की गुरुवार की कथा शंपोर होती है